Students welcome to my channel Seth Commerce Classes. मैं हूं प्रवीण सर और मैं इस वीडियो में आप लोगों से डिस्कस करने जा रहा हूं solution of question number 43 of chapter admission of a partner from the book TS Grewal edition 2024। तो क्वेश्चन नंबर 43 कुछ इस तरह से है बच्चों कि आपको दो पार्टनर्स गिवन है जिनके नाम है X and Y, जो आपस में प्रॉफिट शेयर किया करते हैं in the ratio three is to two. उन्होंने Z को नया पार्टनर बनाया और इन तीनों का नया profit-sharing ratio फिक्स किया गया three is to two is to one. Z के Admission के टाइम पे इनकी बुक्स में debtors और provision for doubtful debts ये दोनों वैल्यूज एग्जिस्ट कर रही थी at rupees five fifty thousand and rupees five thousand respectively. यानी debtors का अमाउंट था रुपीज़ फिफ्टी थाउजेंड और provision for doubtful debts का अमाउंट था रुपीज़ फाइव थाउजेंड। फिर उसके बाद आपको ये इन्फॉर्मेशन दी गई कि all debtors are good. ठीक है बच्चों, इसका मतलब होता है कि आपके सारे debtors आपको पैसा दे देंगे। इसका मतलब debtors पे किसी भी provision को बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है बच्चों, तो यानी कि जो provision for doubtful debts पहले से बना रखा है उसे भी आपको ख़त्म करना है और नया तो कोई बनाना ही नहीं है, जो पहले का बनाया हुआ है उसे ख़त्म भी करना है। इसका ये मतलब होता है बच्चों। आपसे कहा गया नेसेसरी journal entries पास करिए। तो यहाँ पर हम बच्चों डेटर को तो कुछ नहीं करेंगे, लेकिन जो provision है उसको हमें पूरी तरह से ख़त्म कर देना है क्योंकि सारे debtors good हैं, हमें डेटर से पूरा पैसा मिल जाएगा, कुछ भी पैसा नहीं डूबने वाला। तो इसलिए provision को आपको ख़त्म करना है। Provision को ख़त्म करना फ़ायदे की बात होती है और फ़ायदे से रिवोल्यूशन अकाउंट क्रेडिट होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा बच्चों। तो रिवोल्यूशन अकाउंट तो क्रेडिट हो जाएगा और provision for doubtful debts account debit हो जाएगा। ये बात भी ध्यान रखिएगा कि provision को जब रिड्यूस किया जाता है तो वो डेबिट ही हुआ करता है। तो provision for doubtful debts account तो डेबिट हो जाएगा क्योंकि provision कम होने से जो है वो डेबिट हुआ करता है, या ख़त्म होने से एक ही बात है, कम होना या ख़त्म होना। ठीक है, और provision का ख़त्म होना फ़ायदे की बात है और फ़ायदे से रिवोल्यूशन का अकाउंट क्रेडिट हो जाता है। पूरा provision ख़त्म कर रहे हैं इसलिए आपका पूरा पूरा फाइव थाउजेंड से ही एंट्री बनेगी। अब याद रखिएगा बच्चों, इस क्वेश्चन में आपको जो भी रिवोल्यूशन का फ़ायदा हुआ है उसको पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट भी करना है, क्योंकि क्वेश्चन में अब और कोई पॉइंट है ही नहीं, तो हम मानेंगे रिवोल्यूशन का total gain rupees five thousand का हुआ है। ये पूरे फाइव थाउजेंड के गेन को अल्टीमेटली हम पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो रिवोल्यूशन फ़ायदे से तो क्रेडिट हुआ करता है, लेकिन जब फ़ायदा पार्टनर्स में बांटा जाता है तो रिवोल्यूशन डेबिट भी हो जाया करता है। ठीक है बच्चों, और रिवोल्यूशन का जो भी फ़ायदा हुआ करता है उसको पार्टनर्स के पुराने रेशियो में बांटा जाता है। इसमें यहाँ पर Z का कोई रोल नहीं है क्योंकि पुराने रेशियो में केवल X और Y ही प्रॉफिट शेयर किया करते थे, जो कि थ्री इज टू टू है। तो ये पाँच हज़ार का जो भी प्रॉफिट हुआ है इसको हम केवल X और Y में ही डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, इनके पुराने रेशियो में, इसका Z से कोई मतलब नहीं है। रेवोल्यूशन का जो भी गेन या लॉस होता है बच्चों, इस बात को ध्यान रखिएगा, उसको हम हमेशा पार्टनर्स के पुराने रेशियो में ही डिस्ट्रीब्यूट किया करते हैं। Nothing, new partner has nothing to do with the gain और लॉस ऑफ the revaluation. Clear बच्चों?